हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 6 फरवरी 2021 यानी कि कल जो एग्ज़ाम हुआ है ट्रिपल सी का, उससे संबंधित कुछ प्रश्न जो एग्ज़ाम में आए हुए हैं। देखने को मिल रहा है इस बार कि काफ़ी अच्छा पैटर्न आ रहा है, काफ़ी लोगों का रिव्यू आ रहा है कि काफ़ी अच्छा पैटर्न आ रहा है, लेकिन कुछ लोग बहुत ही परेशान नज़र आ रहे हैं क्योंकि कुछ पैटर्न हल्का सा हट के कर दिया गया है और क्वेश्चंस भी इसके थोड़ा सा ज़्यादा घुमा के देने लगे हैं। तो आ, अगर आप ऐसे क्वेश्चन देखते रहेंगे कि प्रीवियस जो डे में जो पेपर हो रहे हैं उसमें क्या-क्या क्वेश्चंस आ रहे हैं, अगर आप उनको देख के चलेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है इससे। तो मैं आपके लिए आज यहाँ पे कुछ क्वेश्चन लेके आया हूँ और आप देखेंगे कि ये क्वेश्चन क्या हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है जो हमारे पास, देखते हैं क्या है। W W W W W W W W, यानी यहाँ पर चार डब्लू हैं, इसका फुल फॉर्म पूछा गया है। बहुत बार इस क्वेश्चन को पढ़ा है हमने कि इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब और वॉर्म, यानी कि इसका सेकंड आंसर हमारा सही है। कौन सा आंसर सही है इसका? सेकंड आंसर सही है, world wide web worm. Next question की तरफ चलते हैं, जल्दी जल्दी क्वेश्चन करेंगे सारे और जल्दी से इस पीडीएफ को ख़त्म करते हैं हम अपने सामने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? Information core technology, information and communication technology, internet and communication technology, none. तो इसका जो राइट आंसर है वो है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, यानी कि इसका भी जो आंसर है वो आंसर नंबर टू सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि टीसीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो टीसीएस का फुल फॉर्म होता है, आ, एक पहला ऑप्शन है Tata consultancy service, Tata communication service, Tata communication system या नन। तो इसका जो है फुल फॉर्म होता है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, इसका ऑप्शन ए सही है। इसका कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। माउस के माउस के बाएँ बटन को प्राथमिक बटन भी कहा जाता है या कहते हैं, तो ये आप बात बिल्कुल हमारी सही है। माउस के बाएँ बटन को प्राथमिक बटन कहा जाता है, इसलिए ये ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एंटीवायरस। एंटीवायरस हमेशा फिशिंग हमलों से रक्षा करता है। जी ये बिल्कुल बात गलत है और एंटीवायरस फिशिंग हमलों से रक्षा नहीं करता है, ये आपको यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। तो आपको जो है ये क्वेश्चंस को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, बहुत ही समझदारी से पढ़ना है। क्वेश्चन को कोशिश करें कि एक बार से ज़्यादा ना पढ़ें, एक बार में ही समझने की कोशिश करें। और यदि किसी क्वेश्चन में नहीं का प्रयोग हुआ है तो उसको बहुत अच्छे से ध्यान दें, जिससे आपके जो सवाल हैं, जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ट्रिपल सी के, उनको, उनके गलत होने के चांसेस थोड़ा सा कम हो जाएं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फार्मूला बार के लिए, फार्मूला बार के लिए Libre office Writer में क्या इस्तेमाल करते हैं? तो फार्मूला बार राइटर के लिए Libre office में एफ टू का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे तीसरा आंसर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कुछ क्वेश्चंस की डिस्क्रिप्शन जो है इनकी सारी बाद में बताई जाएंगी, क्योंकि अभी जो टाइम है वो सिर्फ इतना टाइम है कि हम सिर्फ इसमें पढ़ाई कर सकते हैं, सिर्फ आंसर को जान सकते हैं, पेपर का पैटर्न समझ सकते हैं। बाकी डिस्कशन करने का जो टाइम है वो अभी इस वक्त नहीं है और कोई भी नया क्वेश्चन पढ़ने का भी टाइम नहीं है। सिर्फ आप ये देखें कि जो पेपर आ रहा है वो किस पैटर्न पे आ रहा है और क्या उसमें सवाल पूछने का उसमें लेवल क्या दे रखा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि आधार कौन मैनेज करता है? आधार कार्ड जो होता है उसको कौन मैनेज करता है? तो ये दोस्तों सबको पता है कि U I D A I manage करता है। तो ऑप्शन इसका टू सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बी टू जी क्या है? बी टू जी है बिजनेस टू गवर्नमेंट। क्या है? B to G business to government. Option इसका ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पिन का फुल फॉर्म क्या होता है? दोस्तों आज इस पीडीएफ में अभी तक तो पंद्रह क्वेश्चन होते रहे हैं, लेकिन आज इस पीडीएफ में पच्चीस क्वेश्चन हैं जो हमें सभी जगह से मिल चुके हैं और मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें, लास्ट तक देखें, ऐसा कोई भी क्वेश्चन ना छोड़ें जिससे आपको नुकसान हो जाए। और मैं नहीं चाहता हूं कि किसी भी क्वेश्चन के छूट जाने से आपको ये ना लगे कि आ, क्या बताएं, ये पीडीएफ अगर पढ़ लेते तो हमारे लिए कितना मददगार साबित हो जाता। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, पिन का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका होता है personal identification number. Personal identification number. Option इसका टू सही है। कौन सा सही है? ऑप्शन इसका टू सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एस ई ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? होती है लिखा है यहाँ पे, तो यहाँ पर आप क्या है ये होता है कर लीजिएगा। तो यहाँ पे इसका फुल फॉर्म होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। ऑप्शन इसका टू सही है। कौन सा सही है ऑप्शन इसका? ऑप्शन इसका टू सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एम एस टी का फुल फॉर्म क्या होता है? एम एस टी का फुल फॉर्म होता है मल्टी सिस्टम ट्रांसमिशन। क्या होता है? Multi system transmission. Option इसका ए सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे पास वो क्या है? तो क्वेश्चन नंबर बारह पे चलते हैं। राइटर की अधिकतम जूम साइज़ कितनी होती है? तो जो राइटर है उसकी अधिकतम जूम साइज़ कितनी होती है? छः सौ परसेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, आ, देखते हैं कि हाइपरलिंक की शॉर्टकट की क्या होती है। तो हाइपरलिंक की शॉर्टकट की बहुत बार मैंने बताया हुआ है कि हाइपरलिंक की जो शॉर्टकट ही तो होती है वो कंट्रोल के साथ के होती है। तो इसमें ऑप्शन कौन सा आपका सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीएसएम का फुल फॉर्म क्या है? तो जीएसएम का जो फुल फॉर्म है यहाँ पे global system for mobile, global global service for mobile, gold system for mobile या नन। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है, global system for mobile. Next question की तरफ चलते हैं। वीडियो को लाइक कर लें, इसको सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्टिव सेल, एक्टिव सेल से पहली लाइन में जाने की शॉर्टकट की क्या होती है? तो एक्टिव सेल जो होती है आपकी कैल्क में या फिर एक्सेल में, इसमें पहली लाइन पर जाने के लिए क्या करते हैं, शिफ्ट के साथ टैब प्रेस करते हैं, इसका आंसर वन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि रेलवे बुक टिकट को आईआरसीटीसी से रद्द करा सकते हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है, रद्द करा सकते हैं और हम लोगों ने बहुत बार कराया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इम्प्रेस, इम्प्रेस में न्यू स्लाइड को इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? तो इम्प्रेस में नई स्लाइड अगर हमें लानी है तो उसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एम। क्या होती है? कंट्रोल प्लस एम इसकी शॉर्टकट की होती है। क्या होती है? कंट्रोल प्लस एम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे लिखा है कि सर्फिंग किसे कहते हैं? सर्फिंग जो है सफरिंग, एक्चुअली सफरिंग है ये, यहाँ पे सर्फिंग हो गया है। तो सफरिंग किसे कहते हैं कि एक पेज से दूसरे पेज पर जाना। आपका आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Libre Office Writer में फॉन्ट साइज़ कैसे बढ़ा सकते हैं। Libre Office Writer में फॉन्ट साइज़ बढ़ाने के लिए कंट्रोल के साथ बड़ा ये जो ब्रैकेट होता है क्लोज करने वाला, यानी कि आखिरी में जो लगाते हैं ऐसे बनता है। तो ये हिस्सा जो आपका होता है ये साइज़ को बड़ा करता है और ये साइज़ जो है आपका छोटा करता है। तो कंट्रोल के साथ अगर हम इसको दबाएंगे तो बड़ा कर, इसको दबाएंगे तो बड़ा करेगा और इसको दबाएंगे तो ये साइज़ का साइज़ को छोटा करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखेंगे कि Libre Office Calc में D two semi colon D five से क्या आशय है। इसका आशय देखिए ये है कि ये सेल रेंज बताता है। क्या बताता है ये? सेल रेंज बताता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि फेसबुक में अधिकतम कितने दोस्त बना सकते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है सोशल मीडिया से, और तो इसमें हम अधिकतम पाँच हज़ार फ्रेंड बना सकते हैं। कितने बना सकते हैं? पाँच हज़ार। इसकी लिमिट होती है, हम अधिकतम पाँच हज़ार फ्रेंड बना सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि फ़ोन में I M E I number कितने डिजिट का होता है? तो पंद्रह डिजिट का होता है। इसका ऑप्शन कौन सा सही है? चौथा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। काउंट फार्मूला क्या करता है? Count formula letters count formula क्या करता है? लेटर्स काउंट करता है, नंबर्स काउंट करता है, दोनों काउंट करता है, कोई नहीं काउंट करता है। तो इसमें जो है ये काउंट फार्मूला क्या काउंट करता है? नंबर को काउंट करता है। अगर यहाँ पे काउंट में C O U N T count में अगर ए लिख जाता तो ये फिर लेटर्स को टाइप काउंट करने लग जाता, ठीक है। तो काउंट जो है सिर्फ वो नंबर्स को काउंट करता है। Libre office में न्यूनतम फॉन्ट साइज़ कितना होता है? न्यूनतम फॉन्ट साइज़ इसमें जो इसमें जो होता है वो होता है छः। क्या होता है इसमें? न्यूनतम फॉन्ट साइज़ छः होता है। ऑप्शन इसका दो सही है। नेक्स्ट और आखिरी क्वेश्चन कि टेलीग्राम के फाउंडर कौन है? ये तो सबको पता होगा कि टेलीग्राम के फाउंडर हैं पावेल डुराव। ऑप्शन इसका तीन सही है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और कमेंट पर हमें बताते रहना कि किस तरह के क्वेश्चंस आपको चाहिए और क्या-क्या आप पढ़ना चाहते हो, तो वो सारी चीज़ें हमें कमेंट पर ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।